हेलो दोस्तों, welcome back to memories vintage vlog. और ये देखो, ये है कच्चा आम। तो इसका मैं आज अचार बनाऊंगी। तो मैं बाज़ार गई थी तो देख के सोचने लगी कि जनाब भी मुझे फरमाइश की कि आम का अचार बना दो, तो मैं आम लेके आई हूँ। और ये रहा इसका छोटा छोटा पीस भी बना लिया। इस छिलका यहाँ पे मैं कटा नहीं हूँ, इसमें तो ऐसे ही पीस पीस किया हूँ। और इसमें थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक मिक्स करके मैं कुछ देर के लिए ये रख देती हूँ। तो तो अभी मैं थोड़ा सा इसमें रोस्ट करने वाली हूँ। इसमें है जीरा, धनिया, मोरी और मिर्ची। तो इसका थोड़ा सा पहले इसको फ्राई करके, ऐसे ही फ्राई करके इसको मिक्सी में मिक्स कर देना है। और मेरा पेस्ट भी यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो फिर मैं एक कढ़ाई में सरसों का तेल लूँगी, उसमें फोड़न डाल दूँगी। तो अभी आम लेके को अभी मैं फ्राई करने वाली हूँ। तो मैं लो फ्लेम पे अभी इस आम को दे देती हूँ और थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ। ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा फ्राई करने से ही होगा। ये जो छिलका का ये डीप कलर थोड़ा सा लाइट हो जाएगा तब समझोगे कि ये हो गया है। तो मैं भी थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ यहाँ पे कढ़ाई में लो फ्लेम पे। और मैं इस अचार के लिए गुड़ भी लाई हूँ, क्योंकि मैं मीठा अचार बनाने वाली हूँ। तो गुड़ मैं 500 ग्राम गुड़ लाई हूँ। तो मैं थोड़ा सा मैश कर लेती हूँ और यहाँ पे मैं आम को भी पका रही हूँ। तो इस तरह से और किस किस को पसंद है ये आम का अचार, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अचार सुनते ही मुंह में एक पानी सा आ जाता है, तो आप लोगों के भी शायद आ रहा होगा इस आम को देख के, मुझे लग रहा है। तो फ़िलहाल ये देखो थोड़ा थोड़ा पक गया है। अभी मैं इसमें गुड़ डाल देती हूँ। तो मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके गुड़ डाल दे रही हूँ। तो ये थोड़ा सा जब गल जाएगा तब ये उबलेगा। तो धीमे आंच में इसको पकाना है अच्छी तरह से और सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि गुड़ उबालने से बहुत चिपता है हाथ में लगने से, तो सावधानी से करना पड़ेगा ये सब। तो मैं लो फ्लेम पे अभी गुड़ को कर रही हूँ मैश यहाँ पे। तो ये देखो टकबक टकबक करके फूट रहा है ये सब, और आम भी कितना डिलीशियस लग रहा है। और जो मैं वहाँ पे जो रोस्ट करके रखी थी उसका मैं पेस्ट बना लिया। तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा पेस्ट बनाई हूँ। तो ये देखो पूरा मेरा गुड़ जो है वो एब्जॉर्ब कर लिया। तो इस टाइप का अभी हुआ है, ग्रेवी टाइप का। तो इसमें मैं सब जो पीस करके रखा था, मैं अभी इसमें डाल दे रही हूँ और इसको अभी पकाएंगे। और थोड़ा सा मैं फ्राई करके ये मोड़ी भी रख चुकी थी, तो ये भी थोड़ा सा दे देते हैं। और ये अचार के साथ मुंह में अगर आए तो अच्छा लगता है, टेस्ट इसका बहुत अच्छा लगता है। तो मैं थोड़ा सा इसमें मोड़ी भी ऐड कर लिए। तो ये देखो मेरा अचार रेडी हो चुका है, यमी टेस्टी ऑफ khatta mittha achar है ये। तो आप लोग भी इस तरह से बनाइए, आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ये वीडियो अगर अच्छा।